रोड कंस्रक्शन का काम चरहा होता है एक जिसी भी मशीन लगातार रोड कंस्रक्ट करने के काम में लगी होती है लेकिन उससे पहले उसे खुदाई करनी होती है वो खुदाई में लगी होती है तभी अचानक बहुत सारे बंदरों की फौज आ जाती है और जेसी भी मशीन को खेर लेती है अचानक जेसी भी मशीन भी खराब हो जाती है आखिर क्या था ऐसा कि वो बंदर रोकना चाहते थे जेसी भी मशीन को कैसे खराब हो गई जेसी भी मशीन अचानक काम करते हुए इस किस्से के पीछे की सचाई जानकर आप हैरान रह जाएंगे और जब जान लेंगे तो आपके दिल में करुणा जाग उठेगे आपके दिल में एक अलग ही भाव आजाएगा तो इस वीडियो को आन तक जरूर देखें यूँ तो आप सभी जानते हैं कि हिंदु धर्म को सबसे पुराना और सबसे पूझनी माना जाता है हिंदु धर्म में गाय हो या वानर हर किसी को आराधि देव के साथ जोड़ कर पूझा जाता है जहां गाय को गवमाता माना जाता है वही बंदरों को हनुमान के वंश का मान जाता है और उनकी सेना से जोड़ा जाता है याने कि वानर सेना से भारत देश में तो आप सब ने देखा ही होगा लेकिन आज इस घटना की हम बात कर रहे हैं वो कहीं और की नहीं बलकि हमारे पडोसी देश पाकिस्तान की सरजमी पर घटी है जी हाँ इस घटना की घटने के वरा रोट पर कारे के लिए जैसी भी मशीन लगाई गई थी कुछ घंटों की मशक्कत करते हुए उन्होंने रोट का कारे तो किया लेकिन अचानक से वह जैसी भी मशीन खराब हो गई उसके बाद दुबारा टेक्निकल एरर के चलते एक और जैसे भी मशीन लगाई के जब लोगो ने इन पेड़ों को गौट से देखा तो हमां कोई ओर नहीं बलकि हाजारों की संक्या में बंदर आ गये थे, वानर आ गये थे जो लगादार पेड़ों को जःंजोर रहे थे और उन में से कुछ वानर विभिन प्रकार की आवासे निकाल रहे थे ऐसा लग रह था कि मानोव कुछ कहना चाह रहे हैं और जब लगातार ये सुनने के बावजूद भी जेसीवी मशीन का काम चलता रहा तो ऐसे में बहुत सारे वानर नीचे उतर कर उस जेसीवी मशीन पर हामला करने लगे रोट कंस्रक्शन करने वाला पूरा प्रशासन डर गया क्योंकि व वन बंदरों को हाँ से दूर भगाने का प्रयास किया वन ने विभाग के द्वारा कई बार हावा में फाइरिंग की गई ऐसे में वानर भागे नहीं बलके आसपास की पेड़ों में जाकर वापस पैट गया और यहीं नहीं वन बंदरों की आवाज में करकश्ता और बढ़ ऐसे में सभी लोग परिशान होने लगे ऐसे में सिर्फ प्रिशासन की अधिकारी नहीं बलकि वन ने जी जीव संरक्षन के अधिकारियों के साथ आसपास के गाउं वाले भी बहुत परिशान हो गये हैं आखिर क्यों इन वानरों द्वारा लगातार ये किया जा रहा था ये कोई नहीं समझ पा रहा था जिक ग्यासा लगातार बढ़ती जा रही थी कैसे हरकते वानर कैसे कर सकते हैं भला और क्या है इसके पीछे कारण है क्योंकि आज से पहले तब ही उन्होंने ये सब होते हुए नहीं देखा था ऐसे में जेसी बी कार्य लगातार चलता रहा है लेकिन अचानक जेसी बी मशीन में आवाज आने लगी ऐसा लग रहा था मालूम वो जमीन के अंदर खुदाई कर रही है वहां कुछ बहुमूली चीज है जिससे जेसी बी मशीन पूरी तरीके से टकरा रही है और कुछ अलगी आवाज आ रही है ऐसे माचानक सब ही वानर शान्त हो गए और कुछ वानर सीधे तोर पर पेड़ से उतर कर रोड पर आ गए ऐसा प्रतीत हो रहा था ज्यसे को किसी का इंतजार कर रहे है कोई है जो नहीं दर्षन देने के लिए आने वाला है ऐसे माचानक से जीजीवी मशीन के चलख ने जीजीवी मशीन को बंद कर दिया और उतर कर जमीन का जायसा लेने लगा लेकिन जब उसने देखा कि आखिर धर्टी के अंदर क्या है जो जमीन वह खोद रहा था उसके अंदर का नजारा देखकर जिसी भी चालक और उसके साथ जितने भी परशासन के अधिकारी खड़े थे जितने भी वन्य जीव सारक्षन के अधिकारी खड़े थे आसपास गावाले थे सब के सब हैरान र हुई थी ऐसे में सब की जिग्यास और बढ़ गई सभी समझ गए कि ये वानर आखिर क्यों शोर मचा रहे थे आखिर ये वानर जो थे वह वानर सेन थी आसपास के ग्रामेडों को बार-बार ये तंग कर रहे थे इसलिए ही तंग कर रहे थे जब प्रशासन के अधिकारियों ने उस मूर्ती को देखा तो वो समझ गए कि पास में ये खंडर जो दिखाई दे रहा है वो हनुमान जी का मंदिर ही है जिसी खुदाई के रुकावड बने हुए थे वानर वो कोई और नहीं बलकि हनुमान जी का इतिहासिक मंदिर था उसके आसपास जब खुदाई की हनुमान जी की मूर्ती के साथ आठ नो अलग-अलग मूर्तियां भी मिले जिसमें अलग-अलग मूर्तियां थी जैसे की गणेश जी की मूर्ती, शेर वाली मूर्तियां और मिट्टी के बने बरतन भी थे लेकिन जो घटना घटी याने के लगातार वानरो द्वारा कई बार ऐसे में साफ दर्शाता है कि हनुमान जी आज भी अजर अमर हैं साथी साथ अपनी वानर सेना का खयाल भी रखते हैं जिसके चलते पाकिस्तान के रोड भोरे खुदाई के दौरान भी घटना घटी अगर आप भी सची हनुमान भाक्त हैं तो इस वीडियो को जितना हो सके देश भर में फैलाएं शियर कीजिए वाटसैप पर फेस्बुक पर और अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो इस पेश को फॉलो करना ना भूलें मिलते हैं गरे दिल्चस वीडियो में तब तक के लिए आप सब का हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रहने के लिए दिल से धन्यवाद